नमस्कार, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही स्वादिष्ट सी एक सब्ज़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आज घर में मेरे पास कोई भी सब्ज़ी नहीं थी और मैंने इस तरह से एक रेसिपी बनाई, सब्ज़ी बनाई तो मुझे बहुत ही बढ़िया लगी तो मैंने सोचा क्यों ना इसे शेयर किया जाए। हमने एक तवे में गैस पे रख दिया है, उस पर हमने पापड़ सेक लिए। मेरे पास पापड़ थे तो हमने कहा पापड़ का इस्तेमाल किया जाए। पापड़ों को हमने मीडियम आँच में रुमाल से दबाते हुए सेक लेना है। मैं चार लोगों के लिए सब्ज़ी बना रही हूँ, उसी हिसाब से आपको इसकी सामग्री बताऊँगी। चार लोगों के लिए मैंने चार ही पापड़ों का इस्तेमाल किया है। इस तरह से दबाते हुए मीडियम आँच में हमने चारों पापड़ों को अलट पलट के अच्छे से सेक लेना है, जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। देखिए हल्के हल्के से ब्राउन हो चुके हैं। इस तरह से मैंने पापड़ों को सेक लिया। ये दूसरा पापड़ है। इसी तरह से चारों पापड़ सेक के हो गए तैयार। अब हम इन्हें तोड़ेंगे। देखिए, मीडियम साइज़ में ही हमने इन्हें तोड़ना, बहुत बड़े साइज़ में भी नहीं रखना है और बहुत छोटे भी नहीं रखने हैं। बहुत छोटे रखे एकदम से गल जाएँगे और बहुत बड़े अच्छे नहीं लगेंगे। कढ़ाई पे रख दिया है सरसों का ऑयल, दो चम्मच करीब। ऑयल गर्म होते ही मीडियम आंच में हमने गैस को किया है। तब तक हम सामग्री तैयार कर लेते हैं। हमने यहाँ पर दो चम्मच बेसन लिया है, दो चम्मच इसमें दही डाला है। छोटे चम्मच से बेसन डाला था, दही हमने बड़े चम्मच से डाला है, थोड़ा सा खटास अच्छी आ जाए। यहाँ पर हमने थोड़ा सा हल्दी, धनिया पाउडर, नमक का इस्तेमाल किया है और थोड़ी सी सब्ज़ी मसाला डाला है स्वाद अनुसार। आप यहाँ पर कोई भी सब्ज़ी मसाला इस्तेमाल कर सकते हैं। चारों सामग्री को अच्छे से चम्मच की सहायता से हमने मिला लिया है। उसके बाद हमने यहाँ पर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी डाल दिया है। आप स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। पानी डाल के हमने इसे एक बैटर तैयार करना है। जो दही में गांठें होंगी या बेसन में, वो अच्छे से हमने इस तरह से चम्मच से मिलाते हुए अच्छा इसका बैटर तैयार कर लेना है कि गांठें ना रहें। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमने बैटर कर लिया तैयार। यहाँ कढ़ाई रख दी। कढ़ाई में हमने बड़ी इलायची को तोड़ के डाल दिया। दालचीनी एक टुकड़ा डाल दिया, तेज पत्ता डाल दिया, थोड़ा सा जीरा डाल दिया है, एक हरी मिर्च डाल दी है। आप हरी मिर्च डालना चाहें तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। हमने यहाँ पर अदरक को कद्दूकस कर लिया था, अदरक डाला है। आप अगर लहसुन डालना चाहें तो उसको भी आप कद्दूकस करके या पेस्ट बना के यहाँ पर डाल सकते हैं। हमने सिर्फ़ यहाँ पर लहसुन का इस्तेमाल सॉरी, अदरक का इस्तेमाल किया, लहसुन नहीं डाला है। इस तरह से मीडियम आँच में हम इसे भून लेंगे जब तक ये हल्का ब्राउन ना हो जाए। इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा हमारी इस रेसिपी में। देखिए हल्का सा ब्राउन हो चुका है। यहाँ पर जो हमने बैटर बनाया था उसको इसमें डाल देंगे और मीडियम आँच में ही इसे हम चलाते हुए पकाएँगे।
देखिए, इस तरीके से हमने इसे चलाते हुए पकाना है जब तक यह तेल न छोड़ने लगे। अलटते पलटते हुए मीडियम आंच में हम इसे पकाएँगे। ये जो हमने बेसन और दही इसमें डाला, इससे इसकी ग्रेवी थोड़ा सा गाढ़ी बनेगी, जो खाने में और देखने में बहुत ही बढ़िया लगेगी। ये देखिए, अलटते पलटते हुए हमने इसे पका रहे हैं तो देखिए किनारों से आपको लग रहा होगा कि ये तेल छोड़ने लगा है। तो इसी तरह से हम पाँच से सात मिनट इसे अच्छे तरह से भून लेंगे बढ़िया तरीके से। उसके बाद हमने एक भगोने में गर्म पानी करने को रख दिया था तो यहाँ पर हम ग्रेवी के लिए गर्म पानी का ही इस्तेमाल करेंगे। हमने पापड़ों के हिसाब से डेढ़ गिलास यहाँ पर बड़े गिलास से पानी डाल दिया, गर्म पानी। दो उबाल हम अच्छे से इसको आने देंगे। यहाँ पर आँच हमने तेज कर दिया गैस की, देखिए अच्छे से उबाल आ गया है। ये जो हमने दालचीनी और तेज पत्ता डाला है, इसका स्वाद इसमें बहुत बढ़िया आएगा, इसे आप इसमें ज़रूर डालिएगा। दो उबाल अच्छे से आने के बाद हमने आँच को हल्का सा कर, हल्का थोड़ा कर लेना है। ये देखिए हमारी ग्रेवी आपको गाढ़ी गाढ़ी सी लग रही होगी। आप किसी भी सब्जी में ग्रेवी गाढ़ी करनी है तो बेसन का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर हम यहाँ पर डाल देंगे सारे अपने जो पापड़ हमने तोड़ के रख दिए थे, उनको इसमें डालेंगे और दो मिनट तक इसे मीडियम आंच में ही फिर से पका लेंगे। देखिए लग रही है ना कितनी बढ़िया सी हमारी ये सब्जी देखने में, खाने में तो इसमें जवाब ही नहीं है इसका कुछ। खाने में भी ये बहुत ही स्वादिष्ट है। दो रोटी की जगह में आप चार रोटी इसके साथ खा जाएँगे। ये देखिएगा, दो मिनट पकने के बाद हम इसे गैस को कर देंगे ऑफ। आप यहाँ पर गरम मसाला डालना चाहते हैं तो गरम मसाला डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला। अब मैं इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ और हरे धनिए से गार्निश कर लेती हूँ। ये देखिए, ये हो गई है हमारी सब्जी खाने के लिए तैयार। अगर आपको पसंद आए तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। एक बार बना के आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे उम्मीद है ये सबको बहुत ही पसंद आएगी।